दोस्तों नमस्कार। ED की जांच से इधर उधर भागते Anil Deshmukh अब पूरी तरीके से दोस्तों टूट चुके हैं। देशमुख के टूटने की एक वजह यह भी है दोस्तों कि ED लगातार उनकी प्रॉपर्टी को सीज करने में लगी हुई है और ED को यह फैसला इसलिए लेना पड़ा क्योंकि देशमुख ED के सामने पेश होने से बचते हुए दिखाई दे रहे थे। तो फिर ED ने देशमुख पर लगाम लगाने के लिए यह ताबड़तोड़ कार्रवाई जो है कर डाली। इस कार्रवाई का असर दोस्तों ये हुआ कि Anil Deshmukh ने खुद इस बात का अब ऐलान किया है कि वो कब तक ED के सामने पूछताछ के लिए पेश होंगे। दोस्तों यहां पर चौंकाने वाली बात यह भी है कि एक आरोपी ED को बता रहा है कि वो ED के सामने जवाब हाजिर के लिए कब और कितने बजे पेश होंगे। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री Anil Deshmukh ने कहा कि वह धन शोधन मामले में उनकी याचिका पर उच्चतम न्यायालय का फैसला आने के बाद में इसकी जांच के संबंध में अपना बयान दर्ज कराने के लिए प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ED के सामने पेश होंगे। यानी कि दोस्तों जो याचिका उन्होंने दायर कर रखी है सुप्रीम कोर्ट में अपनी राहत को लेकर, जो भी एक्शंस लिए जा रहे हैं इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट या फिर दूसरी एजेंसियों के लिए, उसका जब तक जो है निर्णय नहीं आता तब तक वो पेश नहीं होंगे। देशमुख ने धन शोधन के मामले में किसी दंडात्मक कार्रवाई से संरक्षण प्राप्त करने के लिए न्यायालय में एक याचिका दायर कर रखी है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता का यह बयान दोस्तों ऐसे समय में आया है जब एक दिन पहले निर्देशालय ने नागपुर जिले में उनके दो आवास पर छापे मारे थे। उनके दो ठिकानों पर ED ने जो है छापेमारी की थी और बताया जा रहा है वहां से बहुत सारे ऐसे एविडेंसेस निकलकर सामने आए हैं जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि वसूली चल रही थी। देशमुख ने वीडियो संदेश के जरिए कहा कि ED ने हमारे परिवार की संपत्ति अस्थायी रूप से जब्त कर ली है जो करीब चार करोड़ रुपए की है। उन्होंने कहा कि उनके बेटे सलिल देशमुख ने दो हज़ार छह में दो दशमलव छह सात करोड़ रुपए की जमीन खरीदी थी जिसे भी जब्त कर लिया गया है। देशमुख ने दोस्तों कहा कि मीडिया में आई कुछ खबरों में कहा जा रहा है कि ED ने सलिल देशमुख की तीन सौ करोड़ रुपए की संपत्ति को जो है जब्त कर लिया है, जो कि दरअसल मेरे बेटे की कंपनी ने दो दशमलव छह सात करोड़ रुपए में खरीदी थी। ये समाचार गुमराह करने वाले हैं, ऐसा दावा किया जा रहा है Anil Deshmukh की तरफ से, क्योंकि टाइम्स ऑफ इंडिया पर एक खबर छापी गई थी जिसमें कहा गया था कि जो लगभग साढ़े चार करोड़ की प्रॉपर्टी बताई जा रही है वो दरअसल तीन सौ करोड़ की है। देशमुख इससे पहले मामले में पूछताछ के लिए निदेशालय की ओर से जारी समन के बावजूद उसके समक्ष पेश नहीं हुए थे। पूर्व मंत्री ने कहा कि मैंने प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ED के समन मिलने के बाद सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। मैं अपनी याचिका पर उच्चतम न्यायालय के फैसले के बाद अपना बयान दर्ज कराने के लिए प्रवर्तन निदेशालय के पास में जाऊंगा। निर्देशालय कथित तौर पर करोड़ों रुपए के घूस एवं वसूली गिरोह मामले में जुड़े धन शोधन मामले की जांच कर रहा है। इस मामले के चलते देशमुख को इस साल अप्रैल में राज्य के गृह मंत्री के पद से इस्तीफा देना पड़ा था। दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा चौंकाने वाली बात है कि एक आरोपी जिसके ऊपर वसूली करने के आरोप लगाए गए हैं, वो दरअसल इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट को यह बता रहा है कि ईडी के सामने वो कब पूछताछ के लिए जो है पेश होंगे। केंद्रीय एजेंसी ने हाल ही में देशमुख के निजी सचिव संजीव पलांडे और निजी सहायक कुंदन शिंदे को गिरफ्तार किया था। इससे पहले उसने इन दोनों और देशमुख के मुंबई तथा नागपुर में स्थित आवासों पर जो है छापेमारी की थी। ईडी ने बंबई उच्च न्यायालय के आदेश पर दर्ज किए गए मामले के बाद केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई की प्रारंभिक जांच के बाद देशमुख तथा अन्य के खिलाफ में मामला दर्ज किया था। अदालत ने सीबीआई के मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह के देशमुख के खिलाफ लगाए गए रिश्वत के आरोपों की जांच करने के लिए कहा था। देशमुख ने दोस्तों इन सभी आरोपों से जो है सीधे तौर पर इंकार किया हुआ है। तो इतने दिनों के बाद में Anil Deshmukh का एक ऑफिशियल स्टेटमेंट निकलकर सामने आ रहा है, वो भी वीडियो मैसेज के जरिए। Anil Deshmukh ने कहा है कि उन्होंने जो पिटीशन दरअसल फाइल कर रखी है सुप्रीम कोर्ट में, उसका उन्हें इंतजार है और उन्हें पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उन्हें कुछ राहत दी जाएगी। इसलिए वो जो है ईडी के सामने तभी पेश होंगे जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई वर्डिक्ट दे दिया जाएगा उनकी पिटीशन को लेकर। दोस्तों यहां पर जो बहुत ही ज्यादा हैरान कर देने वाली बात यह है कि Anil Deshmukh, जिनके ऊपर करोड़ों रुपए की वसूली के आरोप लगे हैं, वो खुद एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को बता रहे हैं कि हम कब ईडी के सामने पेश होंगे। तो ये बहुत ही ज्यादा दोस्तों अपने देश की जो कानून व्यवस्था है उस पर सवालिया निशान खड़ा करता है, क्योंकि Anil Deshmukh एक वीआईपी पर्सन, एक वीआईपी पॉलिटिशियन है। क्या इस वजह से उन्हें ये सारी राहत मिल रही है? क्या इस वजह से वो ईडी को दरअसल बता रहे हैं कि वो कब जो है एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के सामने पेश होंगे? क्या किसी आम आदमी के लिए भी यही रूल्स एंड रेगुलेशंस इंप्लीमेंट किए जाते? बिल्कुल भी नहीं। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट उसके घर में घुसकर उससे पूछताछ करके आती और घसीट कर उसे जेल में डाल देती। लेकिन इधर एक वीआईपी पॉलिटिशियन एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को अपनी तरफ से बता रहा है कि वो ईडी के सामने कब पेश होगा। ईडी चुपचाप अपना काम करे और इंतजार करे, जब तक सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट नहीं आता उनकी पिटीशन पर, तब तक वो ईडी के सामने पेश नहीं होंगे। ये स्टेटमेंट दोस्तों तब निकलकर सामने आया Anil Deshmukh का जब एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने पिछले एक हफ्ते से जो है ताबड़तोड़ एक्शंस लिए, Anil Deshmukh के ऊपर कार्रवाई की, उनके ठिकानों पर छापेमारी की, उनकी जमीन को सीज कर दिया। इसके बाद में जो है बौखलाहट में Anil Deshmukh की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया गया है ताकि ईडी अपने एक्शंस पर थोड़ा सा संयम रखे। लेकिन एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने दोस्तों ठान ली है कि अगर Anil Deshmukh जो है ईडी के सामने पूछताछ के लिए पेश नहीं होंगे तो एक के बाद एक खुद ईडी छापेमारी करेगी, सबूतों को इकट्ठा करेगी और Anil Deshmukh के खिलाफ में सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
बहरहाल इस पूरे के पूरे कांड को लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ, कुछ नया अपडेट लेकर आऊँ, तो इस बात की जानकारी आप लोगों को खुद ब खुद लग जाए।